एलो कॉमर्शियन्स, वेलकम टू कॉमर्शियन्स टॉक्स एन आज की वीडियो में हम लोग सॉल्फ करने वाले हैं अपना एकनॉमिक्स का प्रिवियस इयर क्वेशिन्स को यह जो पेपर है वो बहुत ज़्यादा इंपोर्टन हो जाता है इसमें सारे प्रिवियस इसके क्वेशिन्स हैं तो अगर आप एक ऐसे बच्ची हो जो इसने अभी तक ज़्यादा पढ़ा ही नहीं करी है जिसको अभी तक नहीं पता भी है सुटिक एक्वेशियन्स कैसे और साथ में आपकी प्रोग्रेस भी बता चलेगी कि आपका एक्जाम कैसा जाने वाला है यह जो क्वेशिन्स हैं बहुत बहुत ज़्यादा इंपोर्टन है आते हैं और ऐसे क्वेशिन्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड साथी साथ बेल आइकन को प्रेस कर द हूं तो इंडिया चाइना से ज़्यादा क्या यह करेक्ट है यह सोचो बेस्ट ऑन एजडिया रेंग पाकिस्तान इस एहड़ अफ इंडिया विट एटी सिख्थ रैंक इन पाकिस्तान ओके ओके ठीक है यहां पर पाकिस्तान को आगे बढ़ाय जा रहा है उसके असर बोला बेस्ट ऑन एजडिया रेंक पाकिस्तान इस एहड ऑफ चाइना विट वन थर्टी एट रेंक इन पाकिस्तान अगे यह चीज यहाद रखना चाहे आज की बात करो चाहे पहली की बात करो बागी संब में थोड़े से अलग चीज़े दी गई हैं तो इसको हम लोग यहां पर नहीं करेंगे, तो बिल्कुल easy question था, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, match the column हमारे सामने जाता है, तो animal husbandry, operational flood, horticulture और major fish producing state यहाँ पर बोला गया है, तो देखो अगर state बोला गया है, तो यहाँ पर directly West Bengal हो जाता है, तो यहाँ पर या तो C option होगा, या तो A option होगा, अब उसकी बा इसको आपको करने में 5 से 10 सेकेंड लगना चाहिए, क्योंकि A का जो option है, वो सारे अलग-अलग है, तो सिर्फ A का पता कर लो, बाकी का अपने आप, यहाँ पर हो जाएगा, अब next question पर आते हैं, तो यहाँ पर बोला गया है, यह tax collection के बारे में, so when tax collection dash the required expenditure, the budget is set to be in dash, तो य तो देको बहुत simple सी बात है, अगर आपका tax, यानि कि आपकी चो income है, वो exceed करेगी आपके expenditure को, तब ही यहाँ पर सरफलस होगा, इसलिए यह आपका correct option हो जाता है, अब next question पर चलते है, तो यहाँ पर बोला गया, which of the falling statement is correct, तो यहाँ पर हमको एक से जादा यहाँ पर बताने हैं, तो अगर मैं 1-1 को देखता हूं, तो देखो common answer यहाँ पर आया है, तो A या B में से कुछ होना चाहिए, यह मैं तुक्का लगाने वाली strategy भी use कर रहा हूं, तो subsidies will reduce inequality between rich and poor, yes, बिल्कुल correct है option, now next जाता है कि subsidies are given to the farmers who do not do agriculture work, की गलत हो जाता है, subsidies are given to farmers, daughters to continue education, अब देखों सा अजीब सा लग रहा है मुझे, तो यह भी नहीं होगा, subsidies needed to encourage farmers to test the new technology, अच्छा, यह भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर last में दियागा है, subsidies needed for landless farmers, तो यहाँ पर जो correct हो जाता है, यहाँ पर that is fourth one and first वाला, तो यहाँ पर जो correct option is that will be B, fifth वाला नहीं होगा, क्योंकि landless farmers को subsidies ऐसा नहीं होता है, ठीक है, जिसको जरूरत है उसी को दिया जाएगा, यहाँ पर जाता है, match the column, fixed part of production दिया गया है, human power in production दिया गया है, machine and power in production या फिर art of getting production done, इसमें से कौन सा होगा, अरे यार बहुत easy है यार, तो यहाँ पर human power in production अगर करोगे, तो directly इसका labor हो जाता है, क्योंकि सारे जो options है, वो यहाँ पर different हो जाती है, तो fifth का यहाँ पर यह option सही हो जाता है, अब अगर आगे बढ़ता है, तो यहाँ पर जाता है, an increase in exchange rate, अगर exchange rate increase हो रहा है, तो यह imply करता है, कि जो price of foreign currency की in domestic currency is increased, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, appreciation, revolution, depreciation after interest rate, तो द appreciate हो जुके, तो यह जीज़ आपको याद रखना है, which of the falling means avoiding imports of those goats which could be produced in India itself, तो यहाँ पर आप avoid कर रहा है, imports को उन goats का जो कि इंडिया में produce किया जा सकता है, इससे आपका modernization आएगा, self-reliance आएगा, structural composition या फिर equity, तो correct answer, यहाँ पर भी हो जाता है, कि आप self-reliant जादा बन जाओगे, ओके, now next पर चलते तो आता है, कि name the state that has witnessed a decline in the dependence on the workforce on the agriculture sector during the colonial period, तो यह जो है आपका NCRT अगर आप पढ़ते हो, तो यह question आपको अराम से बन जाना चाहिए, तो यहाँ पर बोला गया, आंदरप्रदेश, पंजाब, उडिसा या फिर राजिस्थान, तो यहाँ पर the falling is not the merit of organic farming, merit नहीं है, तो यहाँ पर odd one out वाली जो चीज है, वो लगा देना, बस यह जो मैंने आपको तुक्का वाली टेकनीक में बताया था, it generates more income through exports, it has a shorter self-life, it has more nutritious value, after it provides healthy food, healthy food भी एक merit है, यह भी merit है, यह भी merit है, लेकिन जो shorter self-life है, यह एक merit नहीं है, इसलिए भी आज the scarcity of resources give rise to one of the falling problems, choose the correct option, यहाँ पर कौन सा साई option होगा, तो देखो भाई, यहाँ पर अगर जो resources वो square है, basically कम है, तो यहाँ पर interest use choice of a technique, तो हम सब लोग जानते हैं, choice is the right answer, क्योंकि कम है, तो choose करके यहाँ पर चीजों को use करना पड़ेगा, अब आगे वाले question पर चलते हैं, त आप options को सबसे पहले देखा करो, options में a का या तो fourth है या तो a का one है, तो a का देख लो जरा, तो a का current account surplus हो सकता है, या फिर balance of payment का deficit हो सकता है, तो अगर income जादा है, तो हमेशा surplus आएगा, तो a का आपका fourth ही हो सकता है, तो c और d option डारेकली गट हो गए, second is, आप b को ही मत आप directly c को देखो, receipts अगर आपकी कम है payment से, तो यहाँ पर क्या होगा, deficit होगा, यानि कि c का आपका second होना चाहिए, तो c का second इसमें देगा है, तो 11th का a option यहाँ correct हो जाता है, directly बने elimination technique का use किया और कुछ नहीं किया, 12th पर चलते है तो जाता है chronologically arrange the falling events, आपको arrange करना है falling events को, नीते आयों कि establish होगा, green revolution start होगा, setting up of planning commission, okay, industrial policy resolution, तो देखो सबसे पहले अगर मैं बात करता हो, तो सबसे पहले तो first five year plan ही नहीं, या तो one आएगा, या तो five आएगा, तो देखो one आएगा, या तो fifth आएगा, तो सबसे पहले planning commission यहाँ पर setup होगा, तो fifth से अपना start हो तो fifth के बाद अपना fourth ही आएगा, क्योंकि दोनों option में fourth ही दिया गया है, then third या फिर second आएगा, तो या तो green revolution आएगा, या तो industrial policy resolution आएगा, तो industrial policy resolution 1956 में हुआ था, तो मैं यहाँ पर जाना चाहूंगा correct answer आपका हो जाता है, second वाला, तो D is your right answer, 12th का D answer सा right हो जाएगा, identify which of the falling concepts can be negative, APC, MPC, APS या फिर MPS, तो हम सब लोग जानती है, कि यहाँ पर जो APC है, वो कभी भी negative नहीं हो सकता है, क्योंकि consumption कभी भी negative में नहीं जाता है, MPC भी कभी negative नहीं हो सकता है, क्योंकि consumption की बात है, पर APS में savings की बात हो रही है, और savings can be negative, हम सब लोग जानते है, negative में आ स सर MPS भी नहीं होता, MPS की बस जो value है, वो 0 से 1 की बीच में होती है, यह चीज़ आदग ना, क्योंकि वो marginal है, which of the falling is not a component of the capital account in the balance of payment account, again बहुत easy है, FDI, portfolio investment, external assistance, या फिर net factor income, तो यहाँ पर कौन सा capital account में नहीं आएगा, तो देखो capital account में FDI जो आएगा, portfolio भी आएगा, external assistant भी आएगा, लेकिन, यहाँ पर जो net factor income है, वो नहीं आएगा, क्योंकि वह एक per person की income की यहाँ पर बात की जा रही है, तो यहाँ पर correct answer आपका D हो जाता है, अब next question पर यहाँ पर चलते हैं, तो यहाँ पर आता है कि the close example of a central planned economy is one of the falling, in the major part of the 20th century, choose the correct option, पोलेंड, चाइना, रशिया याँ फिर यूकरेंड, तो यहाँ पर close example of central planned economy, तो central planned economy के बारे में देखो बहुत simple सी बात है, नहीं हमने यूकरेंड के बारे में पढ़ा है, नहीं हमने रशिया के बारे में, नहीं पोलेंड के बारे में, हमने सिर्फ चाइना के बारे में आपने इंडेनी क्रू में पढ़ा है, तो चाइना पर यहाँ पर आराम से आप जो है टेक लगा सकते हो, डारेक्ट है बिलकुल, again elimination technique, identify which type of consumption will be there even at zero level of income, zero level of income पर कौन सा consumption होता है, तो induced consumption, normal consumption, national consumption, और और autonomous consumption, यह तो सबको ही पता होगा, यह फ्री के नंबर आपको मिल रहे है, autonomous consumption is the right answer, basics, basic concepts are every time, very very important, consuming each additional unit of a commodity declines, इस क्या decline करता है, marginal utility uses goods या फिर capital, जैसे जैसे आप हर बार एक एक commodity को हाँपर पानी पीते जाओगे, या फिर burger खाते जाओगे, momos खाते जाओगे, तो आपकी जो marginal utility है, वो खतम होता है कि 17th का a option यहाँपर आजाएगा, अब तो next question हमारा यहाँपर आता है, वो आजाता है positive economics की उपर, और हमको यहाँपर देखना है कि choose the correct answer, तो एक correct answer देखना है, अब मुझे 1, 2, 4 और 5 दिया गया, option सबसे पहले मैं देखता हूँ, तो यहाँपर, जो third है वो तो already गलत हो गया, क्योंकि वो option नहीं मिनिंग है, समझ में आ रहा है, आप सबसे पहले first को देखते है, तो positive economics trying to understand the mechanism function, अब देखो होता क्या है, कि यहाँपर जो positive economics उसका मतलब और not, यह तो आपका normative हो जाता है, कि वो चीज सही है कि नहीं, desirable है कि नहीं, तो यह भी गलत हो जाता है, यह शायद हो सकता है, एक बार fourth वाला देखना चाहूंगा, trying to understand it is biodegradable, नहीं यह भी गलत है, मैं कहने समझ में, is cheap or not, यह भी गलत है, correct answer आपका second वाल हो जाता है, त consumption, investment, government और net exports, आपका यहाँ पर add हो आता है, तो 19th का यहाँ पर भी option हो जाता है, चलो, easy question था, 20th पर चलते, which among the following equation is correct, कौन सा इसमें से correct है, तो NDP at FC जो है, वो GNP at MP minus depreciation, अच्छा, इसको करने में, आपको थोड़ा सा यहाँ पर क्या होगा, time लगेगा, क्योंकि आपको यह exam में आता है, तो इस question को leave करते हैं, इसको करने ही कोशिश मत करना, अब next पर चलते हैं, तो यहाँ पर आता है, need to implement, monetary and fiscal policy, arrange in sequence, sequence में पर arrange करना है, तो सबसे पहले आपन देखते हैं, तो first से start हुआ है, four से start हुआ है, third से, और fourth से, यानि कि four से दो बार start हुआ है, तो ठीक है, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ, monetary policy, fiscal policy implemented to control, price rising, ऐसे start नहीं हो सकता है, start होगा यहाँ पर, third से, that is equilibrium level of output is more than employment, यहाँ पर output जो है, यहाँ से अपना start होगा, और फिर, अपना जाएगा first page, that is demand जो होती है, वो more than the level of output at the full employment level, यह चीज़ हो जाएगा, तो third के बाद first आएगा, then आपका fifth आएगा कि इसको maxis demand बोलते है, then आपका आएगा कि it leads to rise in prices, इससे price rise होंगे, बसका फिर last लाएगा, monetary और fiscal policy को आप यहाँ पर implement करोगे, ताकि control है price, तो यह आपका sequence यहाँ पर चलने वाला है, तो C is your right answer, the government sector affects personal disposable income by collecting cash through which it can change the distribution of income, the redistribution objective fulfilled by, यह इतनी बार आचुका ह इसको बिल्कुल रटलो यह आ सकता है, wealth tax, gift tax, income tax, sales tax, correct answer आपका income tax यहाँ पर हो जाता है, क्योंकि वहीं से आपका भी यह लग जाता है, अब next question यहाँ पर आता है कि the government provides certain goods and services which cannot be provided by the market mechanism, by the exchange between individual consumers and producers, these goods are referred to as private goods, public goods, superior goods, inferior goods, तो अगर government को इस certain goods प्रोवाइड कर रही है, ताकि व क्या बोलेंगे, private तो नहीं बोलेंगे, superior भी नहीं बोलेंगे, inferior भी नहीं बोलेंगे, correct answer आपका, public goods जाता है, government और public एक ही चीज़ है, तो आप समझ सकते हैं, next पर चलते है, तो यहाँ पर आता है, arrange the following chronological order, तो chronological order की यहाँ पर बात की गई है, great proletarian cultural revolution की बात की गई है, people republic of चाइना की बात की गई है, greatly forward campaign की बात की गई है, China का reform period और one child norm of China ended, तो यहाँ पर कब क्या हुआ ता chronological order में लगाना है, तो सबसे पहले, अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पर second से start हो जाएगा, मेरे साब से, क्योंकि आपका people, Republic of China जब बना था, उसके बाद ही तो सब तो देखो, greatly forward campaign, people, Republic of China के बात स्टार्ट हुआ था, तो यहाँ पर second आना चाहिए, तो यहाँ पर जो correct option आपका हो जाता है, second के बाद, आपका third हो जाएगा, तो A is your right answer, 24th का A हो जाएगा, next question यहाँ पर आता है, कि identify the correct sequence in order of occurrence, तो occurrence के साब से हमको निकालना है, मन नरेगा, WTO Green Revolution Planning Commission GAT, अब देखो इसको करोगे कैसे, अगर यहाँ पर 1, 2, 4 और 4, 5 हो सकता है, तो 1, 2, 4, 5 हो सकता है, third से कभी start नहीं हो सकता है, तो अपसे पहले अगर मैं 1 की बात करता हो, M नरेगा, तो यहाँ पर नहीं हो सकता है, MG नरेगा, यहाँ पर नहीं हो सकता है, मात्मा गान बना था, आपन ऐसा तुक्का लगा रहे है, और जो GAT था, वो मुझे अच्छे से याद है, यहाँ पर 1947 में होना था, तो यहाँ पर GAT से स्टार्टिंग होगी, GAT के बाद ही Planning Commission आया था, यह जीज़ बस याद रख लो, तो यहाँ पर correct option, आपका C हो जाएगा, यहाँ पर होगा, B और D तो अपना कड़ी गया, ठीक है, अब B का बस पता कर लो, Tata Airline का मुझे नहीं पता है, Tata, Iron and Steel Company, Tesco का मुझे पता है, जो Tesco थी वो आई थी अपनी 1907, तो D का जो होगा, वो second होगा, और यहाँ पर D का second देखो दिया गया, तो A यहाँ पर option हो जाएदा, तो 26 क यह option सही हो जाता, देखो बिल्कुल easy way में मैं, यहाँ पर solution जो है, वो कर रहा होता हूँ, अब next question पर आते हैं, तो बोला गया है कि the downward sloping of the demand curve indicates that its slope is positive, negative, neutral, not defined, तो देखो यहाँ पर बहुत ही easy तरी समन्ना है, जो अपना demand curve का slope कैसे जा रहा नीचे जा रहा है, अब अगर price 0 हो था, तो demand सबस्या जाती, जैसे से price बड़ा demand कम हो गई, यानि कि यहाँ पर क्या हो रहा है, demand curve negative जा रहा है, तो correct answer आपका negative हो जाता है, आगे बढ़ते तो जाता है, in balance of payment account, portfolio investment is a part of post office, capital account, current account या फिर bank account, तो यहाँ पर जो correct answer, आपको जाता है कि balance of payment account होता है, तो portfolio जो investment होत capital account होता है, ऐसा same question अभी मैंने अपने किया था, उपर ही अपने question किया था, जहाँ पर अपन को net factor income वाला पूछा गया था, उसमें ये portfolio investment option में था, तो आपको कुछ ऐसे question भी मिलेंगे exam में, जिसमें दोनों ही, अगर आपको एक question बनता है, तो दूसरा question भी आपको बन जाए E, okay, then the demand curve will be in the shape of rectangular, triangular, triangular, cyberbola, hyperbola, या फिर hyperbola, rectangular, अब दोको ये किसी को समझ में नहीं आया हो, और यहाँ पर अगर ये question मुझसे नहीं बन रहा है, तो मैं क्या गरूँगा, तो यहाँ पर मैं ये देखूँगा कि यहाँ पर क्या चीज मैंने पढ़ी है, क्या नहीं मैंने cyberbola तो पढ़ा ही नहीं है, मतलब आपने कभी भी micro पढ़ी होगी, cyberbola मैंने पढ़ा ही नहीं है, तो A option नहीं हो सकता और B option नहीं हो सकता, अब देखो rectangular होगा, या तो ट्राइंगल होगा, तो अब यहाँ पर अपर अपनको तुक्का लगाना है, तो देखो, expenditure is always same and equal to E then the demand curve will be in the shape of, कि shape में होगा demand curve, तो देखो maximum time अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा, तो यहाँ पर जो correct answer होगा, वो हमेशा होगा rectangular, hyperbola, triangular, hyperbola, आज तक सुना नहीं है, ना कभी होता है, तो correct answer आपका D ही होगा rectangular, hyperbola, ठीक है, 30 पर चलते तो जाता है, among the falling identity, identify the intermediate goods, तो intermediate goods निकालना बन को बहुत ही easy है, straw used for sipping cold rings, तो यहाँ पर जो straw है, आपने उसको use किया था, cold rings के लिए, क्या यहाँ पर कोई resale हो रहा है, तो यह चीज तो नहीं होगी, तो one वाला तो चीज नहीं हो सकता है, तो one and two वाला कट जाता है, fourth and one वाला भी कट जाता है, तो या तो आप third and fifth होगा, या तो second and fourth होगा, तो देख लेते हैं, copper used, blackboards used for teaching, तो जो को blackboard जो आप use कर रहे हो, वो हमेशा रहने वाला है, तो यह भी नहीं हो सकता है, तो second वाला भी नहीं हो सकता है, तो correct answer आपका third और fifth होगा, आप करके भी देख सकते हो, तो third वाला copper used for making utensils को तो यहाँ पर यह भी हो जाए, तो यहाँ पर थर्ड और fifth होगा, तो यहाँ पर थर्ड और fifth होगा, वो correct answer आपका हो जाता है, तो यह आपका सही answer है, अब next question पर आते हैं, तो यहाँ पर बोला गया है, कि select which of the falling is not one of the components of the aggregate demand for final goods, तो कौन सा component नहीं होगा, तो एक्सेंटे, consumption, consumption, investment, post consumption, या फिर government spending, अब जब कोई यहाँ पर बहुत सारे बच्चे confuse होगे, कि भई हम two sector model पढ़ते हैं, तो ed equals to c plus i होता है, तो अब government spending पर टिक करके आओगे, पर यह बिल्कुल गलत होगा, क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है, अगर हम बात करते हैं, तो एक्सेंटे consumption consumption, अपना जो होता है, जो कि यहाँ पर incorrect है, that is, exposed consumption, hope so, आपको clear हो रहा होगा, अब next question पर चलते है, तो यहाँ पर बोला गया है, demand equation, जो कि दो consumers के हमको दी गई है, so D1 यहाँ पर दिया गया है, और D2 भी यहाँ पर दिया गया है, और यहाँ पर बोला गया है, जो D है, demand और P, price है, तो हम सबको बता है, अब यहाँ पर बोला गया, market demand हमको निकालना, अब दोको market demand निकालने का एक ही तरीका है, that is, कि आपको यहाँ पर जितनी भी demand दी गई है, अब को plus कर देना है, तो यहाँ पर price आपको 2 दिया गया है, तो 2 को बस यह जो P दिख रहा है, उसके दा आपकत नहीं है, चलो आगे बढ़ते है, identification of poverty line used in Indian chronological order, तो यहाँ पर आप कैसे करते हो, तो यह चीज़ आपको पता हो न चाहिए, इंडियन एकनोमिका डारेक्ली यहाँ पर concept हमारे सामने आ जाता है, तो यहाँ पर options को देख करके थोड़ा सा predict करने की को मैं कोशिश तो सबसे पहले या तो 3 होगा, या तो 1 होगा, या तो 4 या तो 2, देखो बिलकुल easy कर दिया गया, सिर्फ एक थीज़ अपन को निकालना है, ठीक है, तो first में क्या आएगा, तो अगर मैं आपर बात करता हूँ, सबसे पहले आप अगर poverty line की बात करते हैं, तो सबसे कम पैसा जो होता है, वो jail cost of living का होता है, तो यहाँ पर जो correctly, हमारा जो C option है, तो यहाँ पर directly से पहले आता है, फिर आपका task force on minimum needs आता है, ठीक है, उसके बाद फिर अगर मैं बात करते हो, थर्ड आता है, that is monthly per capita income, और उसके बाद, lastly आता है आपका send index, ठीक है, तो यहाँ पर lastly सारी च कर लो, बाकी सब हो जाएगा, अब next question पर यहाँ पर चलते है, तो आजाता है, कि choose the correct statements, statements करेक्ट देखना बन को, WTO was founded in 1995, बिलकुल सही है, WTO is expected to establish a rule-based trading regime, यह भी सही है, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा हो, तो आप options देखकर के लगा सकते हो, तो one सारी option में दिया है, त 2nd सही है, तो यह correct हो जाएगा, WTO has 23 members, 23 members यहाँ पर नहीं है, ज्यादा members है, कम सकम 100 से ऊपर इतना अपन को पता है, तो यह 3rd गलत हो जाता है, तो जैसे 3rd अपन को गलत मिलता है, A option में 3rd है, A गलत हो गया, 2nd option में 3rd है, यह भी गलत हो गया, और C option में 3rd नहीं है, तो यह स पर चलते हैं, तो फिर से हमाई सामने आता है, identify the correct statement, तो correct statements यहाँ पर निकालना है, तो GDP at MP is the monetary value of all the final goods and services produced within a domestic territory of a country measured in a year, तो नहीं यहाँ पर इतो गलत हो जाएगा, तो यह option पहला गलत हो जाता है, 2nd इसकी GDP at MP is equals to consumption investment government यहाँ पर हो जाता है, और प्लस आपका net exports हो जाता है, where C is consumption, अच्छा हाँ, इनने खुदी बोल जिया, यहाँ पर तो यह तो option बिल्कुल सही हो जाता है, इसके अलावा, GDP at MP is equals to GDP FC minus NIT नहीं होगा, प्लस होगा, क्योंकि यहाँ पर सब कुस्सेम दिया गया है, सिर्फ FC से MP जाना है, तो कभी भी market price पर जाना तो प्लस होगा, तो वेल, if all the final questions are produced within the domesticated of a country, major data year, यह बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर जो correct option आपका हो जाता है, that is, यहाँ पर second और fifth यहाँ पर हो जाएगा, clear है, चलो, इन year, in which year Pakistan announced its first five year plan, तो first five year plan कब आया था, 53, 51, 54 या फिर 56, तो यहाँ पर जो correct option आपका हो जाता है, that is, 36 का, 1956 में first five year plan आया था, next जाता है, the time period of financial year in India is, 1st January से 31st December, okay, 30th April, 1st April या फिर 14th January, तो यह बहुत सारे लोगों को नहीं बता होगा, तो financial year, अमेशा हो जाता है, फिर से match करना है, यहाँ पर match the column again, देखो year के questions बहुत सारे आया, year के questions आपको करके ही करके जाना पड़ेगा, especially India, Pakistan, China वाला जो chapter है, उस पर year बहुत अधा important है, सबसे पहले जो Republic, जो China था, वो कब आया था, तो 1947 में अपना आया थे, और 1949 में मिरे साब से आया था, तो C का first हो दिया गया है, तो यहाँ पर correct option आपका D हो जाता है, तो A का अगर मैं देखता हूँ, D होना चाहिए, first five airplane, 1956 में देखो बिल्कुल एक option लगाला, उसी से यहाँ पर सही हो गया, तो यहाँ पर 38 का D होगा, now next question पर चलते है, तो आता है कि name the person who has introduced commune system in China, तो commune system कौन लेके आया डॉक्टर राओ को भी मैंने सुना, और यहाँ पर माओ, सिर्फ माओ का नाम मैंने सुना, directly इस पर click कर दूँगा, correct है बात, चलो, 40 पर चलते हैं, तो GATT was established, क्यों GATT को established किया गया था, administer all multilateral trade agreements by providing equal opportunities to all countries in the international market, ठीक है, to cover trades in all the goods and services to facilitate international trade, sell part of the equity to the public sector to hire regular commercial service, यह भी गरात होगा, to cover trade all goods and services, यह भी हो सकता और यह भी हो सकता है, तो अब बताओ, क्या होगा यहाँ पर, 48 का क्या होगा, A होगा कि B होगा, तो यहाँ पर to cover trade in all, नहीं, यह जादा sense मुझे बना रहा है, क्योंकि यहाँ पर administer all multilateral trade, equal opportunity, सारी country को बनाना है, तो A is your right answer here, तो यहाँ पर मैंने सेप पर मिल जाएगी, दोनों गुर्प को जॉइन कर लो भाई, कहीं पर भी अपलोड हो सकती है, इसाद अगर वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कॉमेंट करो, जा से दर शेयर करो, ताकि सबकी हेल्प होती रहे, मिलते एंगली वीडियो में, तब तक के लिए, all the best.